दोस्तों, हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं सैमसंग के Samsung Galaxy M thirty four five G smartphone के नए Software update के बारे में, जो कि ये जो अपडेट होगा ये जो है सैमसंग के M thirty four five G smartphone का जो है फर्स्ट स्मार्टफोन जो है फर्स्ट अपडेट है। तो पूरा मैं आपको बताऊंगा कि सैमसंग ने इस स्मार्टफोन के अंदर नया सिक्योरिटी पैच रोल आउट कराया है दिसंबर के अपडेट के साथ में। तो यहाँ पे हम चलिए चेक कर लेते हैं इस स्मार्टफोन। अगर आप एक सैमसंग का डिवाइस यूज करते हैं M thirty four five G smartphone, तो इसके लिए एक नया अपडेट मिल चुका है दिसंबर के सिक्योरिटी पैच के साथ में। तो यहाँ पे हम चलिए चेक कर लेते हैं। अभी हम एक बार भी यहाँ पे चेक नहीं किए हैं, इन्फॉर्म मिला है कि अपडेट यहाँ पे आया है। यहाँ पे लास्ट अपडेट अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं इस स्मार्टफोन का, तो इसको एंड्रॉयड 14 का वन you आई 6.0 का अपडेट जो हमें देखने को मिला था नवंबर के सिक्योरिटी पैच के साथ में। तो हम इसको जो है यहाँ पर पहले थोड़ा सा हम स्क्रीनशॉट ले लेते हैं, उसके बाद यहाँ पे हम जो है अपडेट चेक करते हैं। यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर जो है हम इसे जो है अपडेट चेक करते हैं डाउनलोड इंस्टॉल पे। इसी तरह आपको जो है अपने फ़ोन में कोई सा भी फ़ोन सैमसंग का डिवाइस यूज करते हैं तो इसी तरह अपडेट को चेक करना है। यहाँ पे देख सकते हैं अपडेट होना स्टार्ट हो चुका है, यानी इस फ़ोन में जो है अपडेट हमें जो है देखने को मिल गया है। इसको हम पॉज कर देते हैं और यहाँ पर देखिए पहले ये ऑप्शन हमें जो है देखने को नहीं मिलता था, यहाँ पे रिज्यूम डाउनलोड यहाँ पे दे रहा है, जो कि अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं रिज्यूम डाउनलोड का ऑप्शन यहाँ पे आ रहा है। तो यहाँ पर इसकी अपडेट की फ़ाइल है two hundred thirty seven M B की, दो सौ सैंतीस एम बी की अपडेट की फ़ाइल है। दिसंबर का सिक्योरिटी पैच हमें देखने को मिल जाते हैं और इसके अंदर जो है सैमसंग ने डिवाइस के स्टेबिलिटी को इम्प्रूव किया है, बग को फिक्स किया गया है, नए पुराने फीचर को इम्प्रूव किया है और इसके अंदर जो है improve after updating, do not able to able to downgrade to the old software because update the security policy. Security policy है इसका कि अगर इसको जो है इस सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लेते हैं तो इसे डाउनग्रेड नहीं कर सकते हैं, यानी पुराने वर्जन पे अपने फ़ोन को फ्लैश नहीं कर सकते हैं, सॉफ्टवेयर अपग्रेड नहीं कर सकते हैं। तो पुराने वर्जन पे हमें Software update करने की क्या ही ज़रूरत है, हम अपने इस स्मार्टफोन को अपडेट कर लेते हैं। आप भी यहाँ से जो है यहाँ से अपडेट कर लीजिएगा। दो सौ सैंतीस एम बी के अपडेट की फाइल है और पूरा मैं आपको इसका रिव्यू दूंगा कि इसके अंदर जो है क्या बग को, को फिक्स किया गया है, क्या इंप्रूवमेंट किया गया है, सब कुछ मैं आपको डिटेल में जानकारी दूंगा। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर आप एक सैमसंग का M thirty four five G smartphone जो है यूज़ करते हैं तो Software update में जाकर इसे अपडेट कर लीजिएगा, जैसे मैं अभी यहाँ पे अपडेट को चेक किया हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं। और मैं आपको बता दूं कि इसके अलावा और भी बहुत सारे स्मार्टफोन हैं जो कि उन डिवाइस के लिए सैमसंग ने दिसंबर का सिक्योरिटी पैच जो है अपडेट रोल आउट कराया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।